क्या आपको चिपचिपा पानी आता है? क्या आपके मसाने में गर्मी है? लिवर में गर्मी है? या पेट में गर्मी है और या फिर आपको पेशाब करने में जलन होती है? तो इस वीडियो को जरूर देखें ताकि आप इस समस्या से पूरी तरहा छुटकारा पा सकें. तो फ् पोन पर लंबी-लंबी बात करते हुए चिप-चिपा पानी आता है, और पॉन फिल्म हद से ज्यादा देखने पर भी चिप-चिपा पानी आता है, मास्टिबेशन मतलब हस्त मैथुन हद से ज्यादा करने पर भी चिप-चिपा पानी आता है, दरसल क्या होता है कि आपके मसान में धीला पन आ जाता है जिसके कारण चिपचिपा पानी आता है तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपको परिशान नहीं होना है और ये सारी हरकते छोड़ देनी है जैसे फोन पर लड़कियों से बाते करना और पॉन फिल्म देखना इसे तो बिलकुल बंद ही कर दें औ अगर आपको चिपचिपे पानी से छुटकारा पाना है तो और इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें ताकि इस समस्या से आप पूरी तरहां छुटकारा पा सकें और साथ ही साथ चैनल को सबस्क्राइब भी जरूर कर देना ताकि अगली नॉलिजबल वीडियो बिलक अगर आप पास जाते हो और फिर उसे खा लेते हो फिर वो टॉलिट के रास्ते बाहर आ जाती है फिर उससे कुछ नहीं होता तो शायद इसी वजह से आप ये वीडियो देख रहे हो अब क्या होता है कि तनाव आया फिर चिप-चिपा पानी निकला और अब तनाव खत्म फ फिर सुबह उठके देखा तो अंडवेर में लिक्वर्ड दिस्चार्ज फिर उससे क्या होता है कि शरीर भी कमजोर होना शुरू हो जाता है और पीट में दर्ध होता है जोडों में भी दर्ध होता है तो अलग-अलग शेप and form में ये परिशानी आती है तो अब बात करते ह है कि इसका इलाज क्या है जैसा कि आप देखी रहे होंगे इस दवा का नाम है सफूफ मुकवी ये एक बहुत अच्छी और असरदार दवा है क्योंकि ये एक आयूरवेदिक दवा है और आयूरवेदिक होने की वजह से सबसे अच्छी बात इसके कोई side effects भी नहीं है कि आपको बता दून के आखिर मैं इस दवा के बारे में आपको क्यों बता रहा हूं क्योंकि मुझे इस दवा से मतलब नहीं है मुझे आप से मतलब है आप मुझसे पूछते हैं कि इसका कोई नुस्का बता दो तो मेरे पास और हजारों नुस्के हैं जो मैं आपको बताता र और अगर वो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं तो इस वीडियो पर एक बार कमेंट जरूर कर दें। तो इसी लिए मैं ये दवा आपको बता रहा हूँ और एक बात का धियान रखे के फर्क इससे नहीं पढ़ता कि आप 20,000, 15,000, 3,000 या फिर 200 रुपे की दवा खा चुके हैं फर्क इससे पढ़ता है कि जो दवा आपने खाई है उस दवा का कॉंपोजिशन अच्छा है या नह और माना कि वो एक आयूरविदिक दवा है कुछ टाइम तो लेगी ठीक होने में एक महीना, दो महीने या फिर 6 महीने तो वो एक हद तक ठीक है लेकिन अगर आपको उस दवाई का 15 दिन में कोई फर्क नहीं दिखता तो उस दवा को आप 5 साल भी खाएंगे तो भी उस दव लें और चिकन, एग, फिश मतलब मीड बिलकुल बंद कर दें क्योंकि इन में होते हैं बहुत सरे मसाले और साथ ही साथ फास्ट फूड भी अवोइड करें और जब आप दवाई लें तो उसमें 20 मिनट का गैप जरूर रखें सुभा भी और रात को भी और आपको इसके फा दवा बहुत फाइदे मंद हैं तो अब सवाल आता है कि इसे और कहां से करें तो जैसा कि आप स्क्रीन पर मेरा नंबर देख रहे होंगे ये मेरा वाट्साप नंबर है आप इस नंबर पर आप अपना नाम, फोन नंबर और कंप्लीट अड्रेस पिन कोड के साथ सेंड कर द दो से तीन महीने का है लगभग साथ से पंदरा दिन में आपको फर्क दिखना शुरू हो जाएगा और इसे आपको बिना गैप के साथ लेना है क्योंकि अगर आप पहले महीने में ही ठीक हो जाने के बाद कहें कि अब तो कोई परिशानी नहीं है अब मैं इसे बंद कर देत तो फ्रेंज आज की वीडियो में बस इतना ही आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें अब आपसे मुलाकात होगी अगली वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई एंड टेक केर